Hello and welcome to my channel. मैं रेवती और मैं इस चैनल पे बताती हूँ अपने LOA of attraction की जर्नी को इजी एंड एफर्टलेस कैसे कर सकते हैं और अपने डिज़ायर को कैसे पूरा कर सकते हैं। तो जुड़े मेरे साथ, जिन्होंने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है, I am really grateful, और जो नहीं कर रखे हैं जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबाइए। और मैं शुरू करने वाली हूँ prayer की सही टेक्निक। आखिर विभिन्न गुरुओं ने किस तरीके से prayer करना सिखाया है, तो अब शुरू करते हैं। बचपन से मुझे पर्सनली प्रे करना ये सिखाया गया था कि हमसे बड़ा कोई बाहर एग्जिस्ट करता है ऊपर आसमान में, जिससे हमें दुहाई देनी है अपनी चीज़ों की। जैसे भगवान मेरा एग्ज़ाम पास करा दो, क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम पास करने से मेरे मम्मी पापा बहुत खुश होंगे और आप अगर मुझे एग्ज़ाम पास करा दोगे तो मैं आपको दो किलो लड्डू चढ़ाऊंगी। यही सुनते और सीखते हर कोई बड़ा हुआ है कि हमसे ऊपर कोई है और उसे दुहाई देनी है, प्लीज़ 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 मेरा एग्ज़ाम पास करा दो, प्लीज़ मुझे वो लड़का दिला दो, प्लीज़ मुझे पैसा दिला दो, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और इस वाइब्रेशन में अगर हम प्रे करते हैं तो फिर वो prayer काम नहीं करती है। कभी भूल चूक से कर भी जाती है, कई बार बहुत ज़्यादा ज़िद करते हैं और हमारी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग डिज़ायर होती है तो कहीं ना कहीं हम अट्रैक्ट कर लेते हैं। बट कई बार मैंने नोटिस किया कि मैं बहुत ज़्यादा प्रे करती हूँ, बहुत ज़्यादा ज़िद की और कहीं पूरा हो भी गया तो साथ में वो पूरा होने के बाद कुछ ना कुछ एक कॉन्ट्रास्ट लेके आ जाता था पास्ट पीछे जब मैं करती थी। फिर मैंने सीखा सही वे ऑफ प्रे करना। तो सबसे पहले तो अपने अंदर की एनर्जी से जुड़ना होता है, यानी आपको ये समझना होगा कि कोई आपसे बड़ा नहीं है, हम सबके अंदर एक क्रिएटर बैठा है, यानी जो ऊपर एग्जिस्ट करता है, क्योंकि हमारे बचपन से सिखाया गया है कि ऊपर कोई है आसमान में सुपर पावर, जबकि ऊपर कुछ नहीं है, पूरे वर्ल्ड वो सुपर पावर के अंदर है। तो कोई ऊपर कहो, नीचे कहो, पाताल लोक कहो, कहीं भी डिफरेंस नहीं है। आपको जहाँ जगह समझ में आती है समझ में आई है, क्योंकि जो बचपन की प्रोग्रामिंग है उसको एक दिन में नहीं बदला जाता है और उससे लड़ाई करके भी कोई बात नहीं है। हम, मैं एक ऐसा रास्ता निकालती हूँ कि प्रोग्रामिंग तो हो चुकी है, बट उस प्रोग्रामिंग के साथ हम जो जानते हैं जो हमारे लिए बेटर है उसको कैसे यूज़ करके अपनी डिज़ायर को पूरा कर सके। तो वही मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम समझते हैं कि ऊपर कोई है, और जो बड़े टीचर्स हैं जो बहुत एडवांस टीचिंग सिखाते हैं वो बोलते हैं हम खुद ही गॉड हैं, हम खुद ही एक क्रिएटर हैं, हमें दूसरे से मांगने की ज़रूरत नहीं, हम खुद क्रिएट कर सकते हैं, विच इज़ करेक्ट। बट जब हमने बचपन से यही सुना है कि कोई ऊपर से दे देता है, आसमान से गिरती है चीज़ें हमारे लिए, तो कहीं ना कहीं दिमाग इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। तो सबसे बेस्ट वे है एक्सेप्टेंस का, जहाँ पे आप खुद के क्रिएटर होने की भी चीज़ मानेंगे प्लस जो बचपन की प्रोग्रामिंग है, एक सुपर पावर ऊपर एग्जिस्ट करता है, उस चीज़ को भी नकारेंगे नहीं। वो ये है कि मानना कि ऊपर एक बड़ा पावर है और उस पावर के एक्सटेंशन हम है, यानी वो पावर हमारे अंदर भी एग्जिस्ट करता है। वो इतना पावरफुल है कि वो सर्वव्यापी है, यानी हर जगह मौजूद है, वो हर किसी के अंदर है, जबकि वो किसी के अंदर नहीं होने के साथ साथ, यानी उसका कोई रूप नहीं है। वो ऊपर भी एग्जिस्ट करता है, वो हमारे अंदर भी एग्जिस्ट करता है, वो हमारे आगे भी एग्जिस्ट करता है, वो हमारे पीछे भी एग्जिस्ट करता है। वो वही है जो हमारे आँख खोलने के साथ हमारे थ्रू देखता है, वो वही है जो हमारे हार्ट बीट को चलाता है, वो वही है जो हमारे अंदर रक्त का संचालन करता है, यानी वो वही है जो हमारे ब्लड को पंप करता है बिना किसी मेहनत के, वो वही है जो इस पूरे वर्ल्ड में सनलाइट, पानी, सारे संसाधन प्रोवाइड करता है जब भी किसी को ज़रूरत होती है, वो सारे चीज़ प्रोवाइड करता है। तो वो पूरे वर्ल्ड में भी व्यापक है और वो हमारे अंदर भी व्यापक है। तो उससे प्रे कैसे करेंगे? उससे प्रे सिर्फ इस तरीके से करेंगे, ये बताते हुए कि हे बड़े क्रिएटर, मैं एक छोटा क्रिएटर यानी जिसने आपके इस वर्ल्ड में एग्जिस्टेंस लिया है, इस चीज़ को क्रिएट कर दिया हूँ वाइब्रेशनली, अब आप फिजिकल फॉर्म में ले आओ। तो आप कैसे करोगे? आप बोलोगे थैंक यू, थैंक यू भगवान जी, या थैंक यू अल्लाह, या थैंक यू गॉड, या थैंक यू वाहेगुरु, मुझे ये दे दिया आपने। हर रोज़ सुबह उठ के ऊपर वाले को जो एक्चुअली में है उसके लिए धन्यवाद दीजिए, प्लस जो चाहिए उसके लिए भी धन्यवाद दीजिए कि वो आपने वाइब्रेशनली तो क्रिएट कर दिया ना। अगर आपके अंदर इच्छा आई, आपने उस चीज़ को एक्सेप्ट, एक्सपेक्टेशन बांध ली, यानी आपने वो क्रिएट कर दिया वाइब्रेशनली, तो आप एज अ क्रिएटर अपनी ड्यूटी पूरी कर दिए हैं, तो उसका धन्यवाद तो देना है ना बड़े क्रिएटर को भी। तो बस प्रे करने का सही तरीका है, मांगना नहीं है, बेग नहीं करना है, दुहाई नहीं देनी है, जस्टिफाई नहीं करना है, क्योंकि हम जो सांस ले रहे हैं यही काफ़ी बड़ा जस्टिफिकेशन है हमारे डिज़ायर को पूरा करने के लिए। हम इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट करते हैं, यही बहुत बड़ा जस्टिफिकेशन है हमारे सारे डिज़ायर्स को पूरा करने के लिए। और हमें कोई भी नया जस्टिफिकेशन देने की ज़रूरत नहीं है कि ये डिज़ायर हमें क्यों चाहिए। हमारे अंदर अगर डिज़ायर आई है तो उसका सिंपल कारण ये है कि वो डिज़ायर पूरी करने की सारी संसाधन हमारे पास मौजूद है, बस हम देख नहीं पा रहे हैं। तो बस डिज़ायर क्रिएट हुई, उस चीज़ का धन्यवाद दीजिए इस वे में कि वो चीज़ पूरी हो गई है। जो लिखने में भी, जिन्हें बहुत मज़ा आता है, लिख सकते हैं, लिखना चाहते हैं, मैं जनरली लोगों को रिकमेंड करती हूँ कि लेटर लिखिए अपने ऊपर वाले को। मैंने पिछले भी बहुत सारे वीडियोस में लोगों को सिखाया है।
कि एक लेटर लिखिए भगवान जी को कि थैंक यू भगवान जी आ, या थैंक यू अल्लाह या थैंक यू गॉड या थैंक यू वाहेगुरु, जो भी नाम देते हैं आप अपने एक सुपर पावर का, यूनिवर्स, जो भी नाम देना है, मैट्रिक्स, जो भी है। एंड थैंक यू, ये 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 डिज़ायर मेरी आपने पूरी कर दी, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ कि आपने मेरी ये डिज़ायर पूरी कर दी। ये डिज़ायर पा के मैं बहुत खुश हूँ और आपके इस बनाए हुए वर्ल्ड को और अच्छे से एंजॉय कर पा रही हूँ। तो आपने मेरा एक्सपीरियंस इस वर्ल्ड में और बेटर कर दिया है, इस चीज़ के लिए धन्यवाद। और फिर इस लेटर को फोल्ड करके आप अपने ऑल्टर पे या जहाँ पे कुछ रिलीजियस बुक्स रखते हैं वहाँ पे, या जिनके पास मंदिर है वो मंदिर में भगवान जी के पास सबमिट कर दीजिए, यानी भेज दिया है आपने उस लेटर को। और ये सही तरीका है प्रे करने का। और हमें किसी को जस्टिफिकेशन देने की ज़रूरत नहीं है कि हमें ये डिज़ायर क्यों चाहिए, और ना ही किसी के अप्रूवल की ज़रूरत है कि ये डिज़ायर जो आपके अंदर आई है वो सही है या गलत है। क्योंकि अगर डिज़ायर आई है तो समझ लीजिए बड़े कि ये क्रिएटर ने हर संसाधन दे दिया है आपको पूरा करने का, और वो बस आप खुद की लिमिटिंग बिलीव्स और प्रोग्रामिंग के कारण रोक रहे हैं। तो जल्दी से उस लिमिटिंग बिलीव एंड प्रोग्रामिंग को हटाइए और उस डिज़ायर को पूरा कर लीजिए। मिलती हूँ अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, कीप मैनिफेस्टिंग और जल्दी से लाइक का बटन दबाइए। Bye bye.